Hello everyone, welcome to my channel Punam Shree's kitchen.
आज मैं बनाऊंगी veg jhatpat. इसमें मैंने कढ़ाई ले लिया है, इसमें मैंने दो चम्मच तेल डाला है, सरसों का तेल डाला है मैंने। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं। और यहाँ पे मैंने कुछ खड़े मसाले लिए हैं, सूखे मसाले, जिसमें है तेज़पत्ता, दो तेज़पत्ता है और दो सूखी लाल मिर्च है, नॉर्मल वाली है लाल मिर्च। यहाँ पे चार लौंग, चार इलायची और एक दालचीनी का छोटा टुकड़ा मैंने लिया है। इसको डाल देंगे तेल में, थोड़ा सा सॉटे करेंगे। यहाँ पे मैंने लिया है तीन बड़े प्याज लिया है मैंने और चार टमाटर लिया है, दोनों को रफली चॉप कर लिया है। ये दोनों एक ही साथ कढ़ाई में डाल दूँगी, सौटे कर लेंगे इसको। अब इसमें डालेंगे अदरक का टुकड़ा, एक इंच अदरक का टुकड़ा मैंने लिया है, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ और तीन हरी मिर्च हैं, इसको भी इसमें डाल देंगे, मिला लेंगे। ये हमारी ग्रेवी रेडी हो रही है फ्रेंड्स। इसको भूनना है हमको, चार से पाँच मिनट तक इसको भूनना है। ढक देंगे, ढक के भूनेंगे। अब ये देख लेते हैं, थोड़ा सा सॉफ्ट हो चुका है ये। अब इसमें डाल देंगे मूंगफली के दाने। ये मैंने कच्ची मूंगफली ली है, अगर आप चाहें तो भुनी हुई भी ले सकते हैं या फिर आप काजू भी ले सकते हैं, लेकिन काजू तो हम लोग डालते ही रहते हैं पनीर वगैरह में, मशरूम में डालते हैं, लेकिन इसमें अगर आप कच्ची मूंगफली डाल के देखेंगे फ्रेंड्स, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। यकीन मानिए, आप ऐसा बना के देखें, देखें घर में एक बार बनाएं, ज़रूर अच्छा बनेगा और मुझे कमेंट करके बताएं कैसा बना है। ज़्यादा देर तक इसको नहीं पकाएंगे और ये हो गया है। अब अब इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में ठंडा करने के लिए, ताकि इसकी ग्रेवी बन सके मिक्सी जार में।
निकाल लिया इसको मैंने प्लेट में। अब मैं इसी कढ़ाई को फिर से चढ़ा, फिर से चढ़ा देती हूँ। इसमें डालेंगे फिर से सरसों का तेल डालेंगे इसमें। तीन बड़े चम्मच यहाँ पे मैंने सरसों का तेल लिया है। यहाँ पे डाल देंगे ज़ीरा एक चम्मच, थोड़ी सी हींग डालेंगे इसमें, मिला लेंगे इसको, चटकने देंगे। ये हमारा चटक चुका है। अब इसमें डालेंगे आलू, गाजर, बीन्स और ये शिमला मिर्च है। ये गोभी फूल है, इसको भी मैंने छोटा छोटा काट लिया है। मिला लेंगे। अब इसमें डालेंगे हल्दी एक चम्मच, नमक स्वाद के अनुसार। मिला लेंगे इसको फिर से और इसको ढककर पकाएंगे चार से पाँच मिनट तक। ये हमारा आधा सॉफ्ट हो चुका है, भुन चुका है। ये भुन गया है दोस्तों। अब इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में। ये जो वेजिटेबल्स हैं इसको आप थोड़ा अच्छे से भून लें, इसका नहीं तो ये टेस्ट, इसका स्वाद नहीं आएगा खाने में, उतना ज़्यादा टेस्ट नहीं लगेगा अगर अच्छा से नहीं भूनेंगे तो। ये हमारा भुन गया है, हमने निकाल लिया है इसको। अब इसमें ग्रेवी बनाएंगे। इसी तेल में थोड़ा सा और तेल डालेंगे, एक चम्मच के करीब। अब इसमें वो जो मैंने मिक्सी में प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन, मिर्च ये सब का मसाला जो पीस के रखा था वो इसमें डाल दिया। इसको भी थोड़ा सा भून लेंगे। ये ऑलरेडी भुना हुआ है दोस्तों, ऑलरेडी पका हुआ है। इसको थोड़ा सा इस दो तीन मिनट के लिए इसको चला लेंगे। उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे।
इसमें लाल मिर्च डालेंगे, कश्मीरी लाल मिर्च है ये। धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, काली मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर मिला लेंगे। और मिक्सी के जार में जो पानी, मिक्सी के जार में जो मसाला लगा था उसको, उसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल के इसमें डाल दिया। नमक डाल देंगे। नमक हमने वेजिटेबल्स में भी डाला था और ग्रेवी के इसमें भी डाला था टमाटर प्याज में। तो यहाँ पे थोड़ा देख के आप डालेंगे नमक, नहीं तो ज़्यादा हो जाएगा। यहाँ पे मैंने आधा कप पानी डाला है इसमें। इसको थोड़ा सा बॉईल होने देंगे। बॉईल हो गया है, इसमें मिला देंगे भुनी हुई सब्ज़ी। इसको ढक के थोड़ी देर पकाएंगे दो मिनट के लिए। ये हमारा बन चुका है दोस्तों। इसमें डालेंगे धनिया पत्ता, मिला लेंगे इसको। गैस को बंद कर देंगे और एक सर्विंग बोल में निकाल लेते हैं। इसमें डालेंगे फिर से थोड़ा सा धनिया ऊपर से गार्निशिंग के लिए। देखिए दोस्तों, हमारा बनके रेडी है veg Jhatpat.
Thanks for watching friends. Please like, share और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। Thank you.